तकरीबन पाँच या छः साल से क्रिकेट खेल रहा हूँ Patna में। तो अभी धीरे धीरे वो जो मतलब फैसिलिटी है वो बढ़ती जा रही है तो इस गवर्नमेंट के आने से काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा हुआ हम लोगों को।
हल्का देर हो गया है लेकिन देर आए दुरुस्त है।
अच्छा हल्का देर हो गया कैसे?
हल्का सा देर हो गया है लेकिन कोई बात नहीं अब जो हो गया है सो हो गया है। अब इसमें एडवांसमेंट हम लोग को मिले फैसिलिटीज़ अब इनके तरफ़ से प्रोवाइड की जाए।
धन्यवाद देना चाहते हैं और चाहते हैं कि ऐसे ही हम लोगों के ऊपर अच्छे से काम किया जाए और ताकि हम लोग और ऊपर लेवल पे खेल सकें।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप live cities देख रहे हैं। देखिए, बिहार कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है खेल विभाग बनाने के लिए, यानी जैसे एजुकेशन डिपार्टमेंट होता था उसी तरीके से अब खेल विभाग भी होगा। मंत्रालय भी अलग हो गए, जो खिलाड़ी हैं उनसे जुड़ेंगे और जानेंगे। अच्छा, आप क्रिकेट खेलते हैं, कैसी रुचि है क्रिकेट में?
जी। क्रिकेट में बहुत अच्छी रुचि है और क्रिकेट एक तरीके से मेरे प्रिय खेल हो जा रही है और खेलने में भी अच्छी लगती है और आगे जैसे अभी बिहार का देख रहे हैं कि अभी बी सी सी आई से एफिलिएटेड हो गई है और यहाँ खेल मंत्रालय भी बनी है। तो हम लोग के लिए बहुत अच्छी हो रही है कि अगर जो जैसे कभी कभी किसी में होती है कि पढ़ाई में थोड़ी एजुकेशन में थोड़ी सी दिक्कत होती है तो अब कोई खेल कूद कर रही है तो उसमें अगर जो अच्छी हो रही है परफॉर्मेंस तो उस हिसाब से उस बेसिस से आपको नौकरी भी मिल सकती है।
हाँ, मेडल लाओ नौकरी पाओ,
मेडल लाओ नौकरी पाओ वाला जो सिचुए अथी मिल गई है उस हिसाब से हम लोग अपना हर चीज़ कर सकते हैं। और ये चीज़ एक होता है कि अपना मनपसंद खेल है तो उसमें आप आराम से हर चीज़ अच्छे से कर सकते हैं। खेल के प्रति अगर जो अनुभव होता है कि खेलने के बाद क्या होगा नहीं होगा तो उस हिसाब से ये हो गया कि खेल मंत्रालय बनी है तो खेलिएगा तो नौकरी मिलेगा, मेडल लाइएगा तो नौकरी पाइएगा, मिला भी है।
यानी मेडल लाइएगा तो नौकरी पाइएगा। कुछ लोगों को मिला भी है।
और जैसे कुछ लोगों को मिल भी सकते हैं, मिलेंगे भी।
कैसा पहल है सरकार का?
सरकार का पहल ठीक ही है, ऐसा थोड़ी बोल सकते हैं कि ख़राब है ऐसा वैसा, बहुत अच्छा है।
खेल मंत्रालय से क्या डिमांड करते हैं आप लोग?
डिमांड पहला डिमांड तो यही करेंगे कि अच्छा स्टेडियम हो Patna बिहार जहाँ भी मतलब बिहार में कहीं भी कि जैसे जो यंग प्लेयर्स हैं जो क्रिकेट खेलना चाहते हैं वो मतलब और बढ़ चढ़ के मतलब क्रिकेट में हिस्सा ले सकें।
चलिए, आप क्या कहिएगा?
मैं यही कहूँगा कि सरकार से कि अच्छा स्टेडियम दिया जाए और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे ऐसा क्या बोलते हैं जो सरकार बनी है जो मतलब खेल मंत्री का जो गठन हुआ है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है हम लोगों को और ऐसे ही उम्मीद है कि आगे भी बिहार सरकार हमारे ऊपर ध्यान देती रहेगी।
आगे भी सरकार ध्यान देगी।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल।
क्या नाम हो?
मेरा नाम सोनू अवस्थी, मैं बक्सर से डिस्ट्रिक्ट लेवल क्रिकेट खेलता हूँ अंडर नाइनटीन में।
अच्छा, रहते कहाँ हैं?
मैं रहता Patna में ही हूँ। हाँ जी हाँ जी।
Patna में ही रहते हैं। क्रिकेट के प्रति पूरा लगाव है।
पूरा लगा हुआ है। मैं तकरीबन पाँच या छः साल से क्रिकेट खेल रहा हूँ Patna में। तो अभी धीरे धीरे वो जो मतलब फैसिलिटी है वो बढ़ती जा रही है तो इस गवर्नमेंट के आने से काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा हुआ हम लोगों को।
हल्का देर हो गया है लेकिन देर आए दुरुस्त है।
अच्छा, हल्का देर हो गया कैसे?
हल्का सा देर हो गया है लेकिन कोई बात नहीं अब जो हो गया है सो हो गया है। अब इसमें एडवांसमेंट हम लोग को मिले फैसिलिटीज़ अब इनके तरफ़ से प्रोवाइड की जाए।
अच्छा, बिहार में अब खेल मंत्री भी बनेंगे, क्या कहना है खेल मंत्री से, क्या रिक्वेस्ट है आप लोगों को, क्या गुजारिश है कि बिहार में ये चीज़ अगर सुधार देते हैं तो खेल का सिस्टम कुछ और होता है?
अच्छा ग्राउंड मिल जाना चाहिए थोड़ा हम लोग को प्रैक्टिस मतलब प्रैक्टिस मैच खेलने के लिए एक अच्छा स्टेडियम बनवा दिया जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा सारे प्लेयर्स के लिए।
अच्छा, और कुछ?
पहले ये इतना तो करवाया जाए।
नहीं, अब खेल मंत्रालय बनाया गया है, जैसे एजुकेशन डिपार्टमेंट होता था, एजुकेशन विभाग के मंत्री थे, तमाम चीज़ों को देखते थे, अब खेल विभाग के मंत्री होंगे, वो भी तमाम चीज़ों को देखेंगे। अब जो भी शिकायत होगा आप उन्हीं के पास करने जाइएगा।
बिल्कुल ये तो ये तो बात है लेकिन पहले ये ग्राउंड और स्टेडियम करवा दी जाए तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा हमारे हम जैसे क्रिकेटर्स के लिए।
अच्छा, आप क्या खेलते हैं?
हम अभी cricket under under twenty three देख के भाई अंडर ट्वेंटी थ्री अभी खेल रहे हैं।
जी। ओ, कैसा लगता है क्रिकेट खेलना?
कैसा क्या तो अपना सपना है खेलना इंडिया टीम के लिए जगह बनाना है और क्या।
सपना है।
इंडियन टेस्ट टीम में जाना है।
अच्छा, अब सपना है, सपना को साकार करने में सरकार भी जुट गई है, क्योंकि पहले खेल पर ध्यान नहीं था, अब खेल को लेकर सरकार का भी नज़र खुल गया।
हम्म।
क्या कहिएगा?
अच्छी बात है खुल गया है तो अब तो मतलब अपॉर्चुनिटीज़ मिलना चाहिए और क्या।
अच्छा, एक बात और है, मेडल लाइए नौकरी पाइए पाइए, मतलब कि अगर आप क्रिकेट खेलते हैं, किसी भी तरीके का खेल खेलते हैं, अगर मेडल लाते हैं तो आपको नौकरी भी मिलेगी, बिहार सरकार देगी। इस पर क्या कहना?
तो और अच्छा बात है ना ये तो काफ़ी अच्छा बात हो गया फिर तो।
इसके लिए हम बिहार सरकार को धन्यवाद देना चाहते हैं और चाहते हैं कि ऐसे ही हम लोगों के ऊपर अच्छे से काम किया जाए और ताकि हम लोग और ऊपर लेवल पे खेल सकें।
और ऊपर लेवल पर
सही बात है बिल्कुल।
इस तरीके की बहुत अच्छा लगा हम लोगों को जैसे हाँ सही बात।
प्रोत्साहन मिल रहा है हम जैसे खिलाड़ियों को और क्या। बस बस और क्या बोलेंगे।
प्रोत्साहन मिल रहा है। चलिए, एक और भैया हैं।
हम तो यहाँ नीचे काम करते हैं इसमें क्रिकेट।
नहीं नहीं, अच्छा ठीक है, आप भी यहाँ पे काफ़ी जो खिलाड़ी हैं उनसे मिलते होंगे। बिहार में खेल मंत्रालय बनाया गया है, क्या कहिएगा इस पर?
खेल अच्छा बात है खेल मंत्रालय बनाया गया है तो उसमें से प्लेयर सब जैसे अच्छा खेलेगा उस सब के लिए काम किया जाएगा और क्या।
काम किया जाएगा।
हाँ उस सब
अच्छा, क्या लगता है ये पहले होना चाहिए था, क्या देर हो गई है?
देर क्या हो गई जो समय पर काम होता है वही अच्छा रहता है। जी देर आया लेकिन दुरुस्त आया।
समय पर काम। अच्छा, एक देर आया दुरुस्त है। अच्छा, एक बात और पूछना है, मेडल लाओ नौकरी पाओ, अगर बढ़िया खेलते हैं, अच्छा खिलाड़ी हैं, तो आपको बिहार सरकार डायरेक्ट नौकरी भी दे रही है।
हाँ। हाँ। तो ये बात अच्छा है कि जैसे अथी मेहनत दिन भर क्रिकेट में वो कर रहा है अगर उसका करियर थोड़ा नौकरी मिल जाएगा तो अच्छा रहेगा क्रिकेटर सबके लिए अच्छा रहेगा।
तो देखिए, जो युवा हैं लगातार खेल के प्रति सजग हैं और देखिए प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। अच्छा, एक बात बताइए, क्या चीज़ खेलते हैं, बॉल या फिर क्रिकेट?
हाँ भैया। सर मैं बॉल करता हूँ।
अच्छा अच्छा, एक बता बात, बात पूछना है, बिहार में खेल मंत्रालय बनाया गया है, बिहार सरकार अब खेल मंत्रालय अलग से बना है, क्या कहिएगा इस पर?
हाँ। हाँ। इस बारे में सर ये अच्छी बात है क्योंकि सर बिहार के आपको देखें तो यहाँ पे प्रतिभा की कोई कमी नहीं है वैसे। तो यहाँ पे खेल मंत्रालय बनाना एक अच्छा निर्णय बोला जा सकता है सर।
हम्म, अच्छा, बिहार सरकार एक और पहल कर रही है, मेडल लाओ नौकरी पाओ।
हाँ सर।
खिलाड़ी अगर मेडल लेकर आते हैं तो डायरेक्ट नौकरी मिल रहा है।
सर इस पे मैं थोड़ा बोलना चाहूँगा कि सर आप यहाँ पे देखें तो आप यहाँ पे फैसिलिटी उतनी है नहीं क्रिकेट को लेके।
हम्म,
तो आप ये आप ये नहीं बोल सकते सर आप क्रिकेट होता है जो सर दस साल बारह साल पंद्रह साल लगते हैं खिलाड़ी को बनने में। तो सर वहाँ से काफ़ी बहुत मुश्किल है क्योंकि आप वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर दे नहीं रहे आप उतना। तो आप डायरेक्ट बोलोगे हमको मेडल ला के दो तो फिर आपको नौकरी देंगे। तो ये सर थोड़ी
नहीं, किसी भी खेल में अगर आप मेडल लाते हैं, अच्छा करते हैं, तो आपको आपको नौकरी मिलेगी।
हाँ सर मैं किसी की बिल्कुल सर मैं यही बोल रहा हूँ कि आपको किसी भी क्षेत्र में आप किसी भी स्पोर्ट्स में देखो तो सर वहाँ पे एक बनने के लिए टाइम लगता ही है।
हम्म,
क्योंकि आप स्पोर्ट्स में हो तो सर आपको एक साल या दो साल में तो आप बन नहीं सकते इस स्पोर्ट्स में जा नहीं सकते। तो आपको सर मिनिमम तो आपको कम से कम पाँच सात साल तो एक मैं एवरेज बता रहा हूँ लेके तो वहाँ पे तो लगता ही है कम से कम स्पोर्ट्स में। तो वहाँ से सर थोड़ी इस पर मैं सरकार को थोड़ी देखूँगा सर इस पर सरकार को मैं ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन सर इस पर मैं यहाँ से यही बोल सकता हूँ कि आप यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा दे खिलाड़ियों को, ताकि वो आगे बढ़ सके।
क्या कहना है इस पर सरकार? अब तो खेल मंत्रालय बनाया गया अलग से, अब तो मिलना ही चाहिए।
हाँ सर तो अभी बना है सर, अभी वो बना है सर, तो अभी इसे देखिए अभी सर ऐसा तो बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी थोड़ा टाइम लगेगा सर इसमें अभी, तो अभी एक दो साल तो इसमें भी आने में ही लगेगा अच्छे से।
तमाम जो खिलाड़ी हैं वो हमारे साथ हैं। बिहार में खेल मंत्रालय बनाया गया है, क्या कहिएगा?
अच्छा है। और अभी मतलब खेल को लेकर सरकार आगे सोच रहे हैं स्टेडियम भी बन जाए ये स्टेडियम थोड़ा उतना अच्छा नहीं है। स्टेडियम बन जाए अच्छा एगो ग्राउंड बोल रहा है गया में इंटरनेशनल स्टेडियम बन रहा है बन जाए तो और अच्छा है बाहर से भी आएगा बच्चा सब बिहार में खेलने के लिए।
यानी बाहर से बिहार में आया बच्चा खेलने के लिए आप लोगों को कितनी खुशी की बात है?
बहुत खुशी की बात है।
बहुत खुशी की बात है बहुत मज़ा आएगा बाहर से भी आएगा मतलब बिहार हाँ शिवम दुबे आए थे यहाँ
जैसे शिवम दुबे भी इधर आए थे अजिंक्य रहाणे सब तो हम लोग को
आपसे भी बात करते
मतलब शिवम दुबे आए थे ये सब आए थे मुंबई के अच्छे अच्छे प्लेयर आए थे खेलने के लिए बहुत अच्छा बात है रणजी खेलने के लिए बहुत सत्ताईस साल के बाद आए बिहार और इंटरनेशनल बन जाएगा तो बाहर से आएगा बच्चा सब बिहार में खेलेगा लिए।
हाँ, यानी लोग मोटिवेट भी होंगे इन तमाम चीज़ों को लेकर।
हाँ हाँ मोटिवेट तो होबे करेंगे और यहाँ से जो बिहार से बाहर जाता है बच्चा सब वो नहीं जाएगा। बिहार से बा बिहार से जाता है ना बाहर मुंबई दिल्ली खेलने के लिए तो वो नहीं जाएगा।
बिहार से बाहर,
बिहार में खेलेगा अच्छा स्टेडियम बन जाएगा तो।
यानी बिहार का बच्चा बिहार में परचम लहराएगा।
हाँ परचम लहराएगा।
मतलब सरकार को यही कहेंगे कि मतलब जहाँ तक कि हम लोग को युवा को पहले तो सपोर्ट किया जाए, हम लोग को एक अच्छा सा वही ना वो दूसरा बात है कि जैसे कि कोई भी प्लेयर हो वो अपना पूरा एफर्ट लगाता है, अगर आगे नहीं जा पा रहा है तो उसको स्पोर्ट कोटा से जॉब प्रोवाइड करवाया जाए।
हम्म, अब तो सपोर्ट करने की बात हो गई क्योंकि खेल मंत्रालय बन गया, यानी नौकरी दिया जाए।
हाँ नौकरी दिया जाए उसका मतलब अगर स्किल है उसके अंदर टैलेंट है वो मतलब उस टाइम मतलब प्रेजेंट में वो मतलब मेहनत किया हो अब आगे नहीं खेल पा रहा है तो उसको जॉब दिया जाए किसी भी लेवल पे दिया जाए जैसे एग्जाम्पल में हरभजन सिंह है माही सर सब है तो इस तरह हम लोग को भी सपोर्ट किया जाएगा तो हम लोग भी मोटिवेट होंगे ना।
हाँ, अच्छा, बिहार में खेल मंत्रालय बनाया गया है, सरकार से आप लोग क्या मांग कीजिएगा? मतलब खेल मंत्री से क्या कहना चाहिए?
देखिए खेल मंत्री से यही कहेंगे कि हम युवाओं को जिस तरह से सपोर्ट मतलब अब करेंगे तो वो हम लोग के लिए एक बहुत मतलब अच्छा बात है कि हम लोग अब आगे जाएँगे।
उतना आगे बढ़ेंगे।
मतलब पहले हर कोई अदर अदर स्टेट से खेलता था, अब कुछ बिहार से भी खेलना शुरू किए। जैसे साकिब हुसैन इस बार आईपीएल के लिए गए बिहार से खेल के तो हम लोग के लिए ये एक मोटिवेशन है कि हम लोग भी मतलब बिहार से खेल के आईपीएल इंडिया तक प्रमोट करेंगे। मतलब अपने आप को इंडिया पे भी देखेंगे, इतना तो फिक्स है।
देखेंगे। नहीं, खेल मंत्रालय बनाया गया, खिलाड़ियों की कितनी खुशी हो रही है?
खिलाड़ियों की बहुत ज़्यादा खुशी है कि मतलब ये हम बोल नहीं सकते हैं मतलब इसका हम कल्पना नहीं कर सकते थे मतलब सोचे नहीं थे कितना हद तक बिहार आगे जाएगा। मतलब बहुत अच्छा हम लोग को लग रहा है कि हम लोग का टाइम पे और भी ज़्यादा मतलब व्यवस्था में सुधार आएगा।
आने वाली पीढ़ी को लेकर तो और भी अच्छा बात है।
हाँ और भी और भी अच्छा बात है। हम लोग को लग रहा है कि हम लोग के लिए बहुत ही मतलब अच्छी बात है कि हम लोग के टाइम पे आते आते और भी अच्छा लगेगा।
हाँ,
मतलब जब इंडिया के लिए रिप्रेजेंट करेंगे आईपीएल खेलेंगे किसी भी टीम के लिए तो वो एक बिहार के लिए गर्व की बात होगी।
चलिए, गर्व की बात होगी। तमाम जो खिलाड़ी थे उनसे जुड़ रहे थे और जान रहे थे तमाम मुद्दे को लेकर बिहार में खेल मंत्रालय बनाया गया या फिर मेडल लाओ नौकरी पाओ, इन तमाम लोगों को जो सवाल थे वो सवाल हम तमाम लोगों से लिए, क्या कुछ करे थे जो युवा है उनसे जुड़े थे। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे live city के साथ। Live cities को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।